राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान में उगने वाले खरपतवारों के बारे में। चाहे वो खरपतवार हमारी नर्सरी के अंदर हो, चाहे वो खरपतवार हमारे धान की फसल के अंदर हो, धान के खेत के अंदर हो, कोई से भी खरपतवार हो, यानी कि धान की फसल के अंदर किसान भाइयों जितनी भी तरह के खरपतवार उगते हैं उन सभी खरपतवारों को आप मात्र एक स्प्रे के अंदर ख़त्म कर सकते हैं। यदि इस स्प्रे की जो डोज मैं आपको बताता हूं, इस डोज में आप चलते हैं तो आपकी धान की फसल पर कोई भी असर नहीं आएगा, आपकी धान की फसल बिल्कुल सेफ रहेगी, कोई भी दिक्कत परेशानी आपके खेत के अंदर नहीं आएगी। और जितने भी तरह के खरपतवार हमारी धान की फसल के अंदर उगते हैं वे सभी खरपतवार किसान भाइयों लगभग 10 से लेके 15 दिन के अंदर बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएंगे और आपकी जो फसल होगी वो बिल्कुल हरी भरी रहेगी और उसके वो बिल्कुल खरपतवार रहित हो जाएगी। पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। इसके साथ साथ कुछ सावधानियां भी हैं, इन सावधानियों को भी आप, आपको ध्यान में रखना है कि किस तरीके से आपको स्प्रे करना है, किस तरीके से इसे यूज में लाना है, कितनी इसकी मात्रा लेनी है, कितना इसे पानी लेना है, सब कुछ मैं इसमें आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। किसानों, धान की फसल के अंदर जो है खरपतवार लगभग 8 से लेकर 10 ऐसे खरपतवार होते हैं जो बहुत तेजी के साथ हमारी धान की फसल के अंदर उगने शुरू हो जाते हैं। नर्सरी के अंदर भी उगते हैं और हमारी धान की फसल के अंदर तो ये बहुत ज़्यादा ही उगने शुरू हो जाते हैं। किसान भाई इनसे बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और इसके लिए वो कई तरह के स्प्रे भी करते हैं, कई तरह की दवाइयाँ भी नीचे डालते हैं। लेकिन यदि दवाइयाँ नीचे डालते हैं तो किसान भाइयों खरपतवारों के साथ साथ आपकी जो फसल होती है वो भी प्रभावित हो जाती है, जिससे किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता है। क्योंकि कई खरपतवार ऐसे होते हैं जो चौड़ी पत्ती के होते हैं, कई होते हैं जो सकरी पत्ती के होते हैं, कई होते हैं मतलब कई तरह के ये खरपतवार होते हैं। तो किसान भाई जब आपकी धान की फसल के अंदर जो ये खरपतवार हैं लगभग 4 से लेकर 5 पत्ती के आसपास के हो जाते हैं, तब आपको इस स्प्रे को करना है। स्प्रे करने से पहले थोड़ी सी आपको सावधानी मैं बता दूं कि किसान भाई जब आप इसका उपयोग करेंगे तो आपके खेत के अंदर पानी नहीं होना चाहिए, आपके खेत के अंदर नमी, हल्की सी नमी हो, सिर्फ उस समय पर आपको इसका स्प्रे करना है। और जैसे ही आप स्प्रे कर देंगे, स्प्रे करने के बाद आप अपने खेत के अंदर पानी चला दीजिए और लगभग आपको जो पानी है वो 5 से लेकर 6 दिन तक अपने खेत के अंदर रखना है, जिससे जो खरपतवार होंगे इनकी जड़ें आसानी के साथ गल जाएँ और आपकी जो फसल है वो खरपतवारों रहित हो जाए। इस टेक्निकल का मैं आपको नाम बता रहा हूँ, इसके आपको उपयोग में लाना, इसे आपको लेना है बिस्पायरिबैक सोडियम 10% ऐसी फॉर्म में आपको ये मार्केट में मिल जाएगा। इसे आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं और इसे लेने के बाद किसान भाइयों आपको लगभग इसकी 100 ग्राम की मात्रा लेनी होगी और 100 ग्राम को लगभग आपको अपने खेत के अंदर इसका स्प्रे करना होगा। इसे आपको किसी भी खाद के अंदर मिक्स करके नीचे नहीं डालना है, सिर्फ आपको इसका स्प्रे करना है। यदि आप इसका स्प्रे करते हैं और स्प्रे भी आप नोजल कट से, नोजल कट का जो हमारा स्प्रे होता है उससे आपको करना है, जिससे कि जो पौधे पर ये मतलब ये खरपतवार पर डायरेक्ट पहुंचे और खरपतवार को तुरंत ही ये खत्म करना शुरू हो जाए। यदि इस टेक्निकल की बात करूं कि ये किस किस कंपनी का आता है तो आपको ये Nominee gold का भी मिल जाएगा, जो Nominee gold के नाम से आपको ये मार्केट में मिल जाता है। इसे लगभग आपको 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है और इसका स्प्रे आप यदि धान की फसल के ऊपर कर देते हैं तो आपकी फसल पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा, आपकी फसल बिल्कुल सुरक्षित रहेगी और ये जितने भी खरपतवार आपकी धान की फसल के अंदर होंगे उन सबको ये आसानी के साथ खत्म कर देगा। तो इस तरीके से आप अपनी धान की फसल को खरपतवारों से खत्म कर सकते हैं। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि फिर भी कुछ प्रश्न रह गए हों तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं तुरंत ही जवाब देने की कोशिश करूंगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राम राम जी।